हेलो एवरीवन, मैं हूं चंदन। स्वागत है आपका अपने चैनल हिंदी जानकारी में। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे जो है अपने Yono SBI application से किसी भी कंपनी का मोबाइल रिचार्ज कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो बिना देर किए हुए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन पे आना है और वहां पर Yono SBI application को ओपन करना है। जैसे ही ओपन कीजिएगा आपके सामने जो है कुछ इस प्रकार का इंटरफेस जो है आपको देखने के लिए मिलेगा। आपको सिंपल ही लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे अपना इंटर एमपिन डालकर लॉगिन होना है। जैसे ही लॉगिन होइएगा आपके सामने जो है कुछ इस प्रकार का इंटरफेस जो है आपको देखने के लिए मिलेगा। आपको यहाँ पर सेकेंड में योनो पे का ऑप्शन मिलेगा, आप उस पर क्लिक करें। जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपको यहाँ पे जस्ट नीचे में आपको क्विक पेमेंट्स का ऑप्शन दिखेगा। आपको इस वाले ऑप्शन में आपको सेकेंड प्रीपेड मोबाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपके सामने जो है बिल पेमेंट्स नाम का एक ऑप्शन खुलेगा और जस्ट इसी में आप नीचे की ओर आइएगा तो रिचार्ज का आपको ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, आप उस पर क्लिक करें। जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो यह ऑटोमेटिक जो है मोबाइल पे सिलेक्ट रहेगा। आपको यहाँ पे नीचे की ओर देखेंगे तो सिलेक्ट your operator में आपको जिस कंपनी का मोबाइल रिचार्ज करना चाहते हैं आप जो है यहाँ से उस कंपनी का चुन लें और चुनने के बाद जो है उसका मोबाइल नंबर जो है यहाँ पे इंटर करें और जस्ट नीचे में जो है आप यहाँ पे अमाउंट इंटर कर सकते हैं या फिर बगल में आप देखेंगे व्यू प्लान्स मिलेगा, आप इस पर क्लिक करके उस मोबाइल का माने क्या क्या प्लान्स हैं आप उसको जान सकते हैं। और जस्ट नीचे में जो है आपको यहाँ पे बैंक आपको मिलेगा, आपका आप मतलब Yono SBI में जिस भी अकाउंट को लिंक किए होंगे आपको यहाँ पे वह शो होगा। और जस्ट आपको यहाँ पे नीचे में आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और जैसे नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा आपके सामने जो है कुछ इस प्रकार का इंटरफेस जो है आपको देखने के लिए मिलेगा। आपको जस्ट मोबाइल नंबर यहाँ पे शो होगा, मोबाइल ऑपरेटर होगा और कितना अमाउंट जो है आप पेड करना चाहते हैं आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। और जस्ट नीचे जो है आपको कन्फर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और जैसे ही कन्फर्म कीजिएगा तो आपके मोबाइल पे वन टाइम पासवर्ड यानी कि एक OTP send किया जाएगा। आपको यहाँ पे उसको फिल करना है और जस्ट फिल करने के बाद जो है आपको सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है।
और कुछ ही देर बाद जो है आपका पेमेंट जो है सक्सेसफुल हो जाएगा। आप यहाँ पर उसको देख सकते हैं। तो आप बहुत ही आसानी से जो है अब Yono Sbi का यूज़ करके आप जो है किसी भी कंपनी का मोबाइल रिचार्ज कर सकते हैं। यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक व शेयर करें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो हिंदी जानकारी चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि आपका कोई प्रश्न है तो नीचे कमेंट करें। मिलते हैं अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।